जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Wipro Limited कंपनी के बारे में। बेसिकली हम लोग बात करेंगे कि Wipro Limited में आखिर इतनी गिरावट क्यों हो रही है, एक एक दिन में यह स्टॉक सात परसेंट क्यों टूट जा रहा है, इसके पीछे की असली वजह क्या है, उस वजह के बारे में तफसील से इस वीडियो में बात करेंगे और फिर इसके बाद मैं बताऊंगा कि आगे आपको क्या करना है। लेकिन शुरुआत करते हैं एकदम शुरू से। हम लोग जानते हैं कि Wipro Limited जो कंपनी है आज किसी नाम, शोहरत या पहचान की मोहताज नहीं है। देखिए, भारत की यह तीसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी है। इसके ऊपर सिर्फ दो कंपनियां हैं, इन्फोसिस और एचसीएल टेक। इसके बाद इसका नंबर आता है। और अगर मार्केट कैप के लिहाज से बात करें तो विप्रो आज भारत में बारहवीं नंबर की सबसे बड़ी कंपनी है। इसका मार्केट कैप है तकरीबन दो लाख आठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास। देखिए, ये जो नंबर है ये दिन प्रतिदिन मार्केट कैप ऊपर नीचे होने से बदलते रहता है, लेकिन आज के दिन जो Wipro Limited का पोजीशन है मार्केट के लिहाज से भारत में, वो बारहवीं नंबर की कंपनी है। अब बात करते हैं आज एक दिन में ये स्टॉक सात परसेंट क्यों टूटा। देखिए, इसके पीछे की जो वजह है इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आप देखिए, पिछले पाँच दिनों में ये स्टॉक तकरीबन साढ़े सात परसेंट के आसपास टूटा है। यानी कि साढ़े सात परसेंट ये स्टॉक टूटने में पिछले एक सप्ताह का समय लगा है। उतना जितना एक सप्ताह में स्टॉक टूटा है, सिर्फ एक ही दिन में आज यह तकरीबन सात परसेंट टूट गया है। ये काफ़ी गंभीर बात है। जब आज यह स्टॉक ओपन हुआ तो गैप डाउन ओपन हुआ, जिसकी संभावना कल से ही लगाई जा रही थी। हालांकि बाजार आज गैप डाउन ही ओपन हुआ है, लेकिन बाजार यदि आज गैप डाउन ओपन नहीं भी होता तब भी इस स्टॉक में गैप डाउन ओपन होने की पूरी संभावना थी। कल जब बाजार बंद हुआ तो उस समय Wipro Limited कंपनी का जो क्लोजिंग प्राइस था, यानी कि जहां पर इस शेयर ने अपना क्लोजिंग दिया, वो था चार सौ आठ रुपये के आसपास। और जब आज बाजार गैप डाउन ओपन हुआ तो आप देख सकते हैं कि Wipro Limited का जो ओपनिंग प्राइस था, यानी कि शेयर का प्राइस जहाँ पर ओपन हुआ वो प्राइस था तीन सौ सतासी रुपये के आसपास। तो आप देख सकते हैं दोनों के बीच कितना बड़ा डिफरेंस है। और अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ उस समय इस कंपनी का जो करंट शेयर प्राइस चल रहा है वो चल रहा है तीन सौ उनासी रुपये के आसपास। यानी कि इस बात की प्रबल संभावना है कि जब बाजार आज बंद होगा तब तक इस कंपनी का शेयर प्राइस कम होकर और नीचे चला जाए। तो बेसिकली Wipro Limited में इतनी गिरावट क्यों हो रही है, इसके पीछे असली वजह क्या है, अब हम लोग उस पर डिस्कस करते हैं। तो देखिए, हम सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में कंपनी के सितंबर क्वार्टर रिजल्ट आया है, यानी कि क्वार्टर टू का रिजल्ट आया है। और रिजल्ट हालांकि अच्छा आया है, लेकिन सालाना स्तर पर कंपनी के जो नेट प्रॉफिट होता है उसमें तकरीबन नौ परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली है। तो जब से ये नौ परसेंट के आसपास गिरावट देखने को इसमें मिली है, तभी से मार्केट के जो एनालिस्ट हैं, जो बाजार के विशेषज्ञ हैं, इस बात पर पुरजोर जोर दे रहे थे कि Wipro Limited में बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो वही करेक्शन देखने को मिला है, सात परसेंट के आसपास आज आज गिरावट देखने को मिला है। हालांकि इसमें गिरावट पिछले काफ़ी दिनों से चल रहा था, जैसे मैंने बताया कि तकरीबन पाँच दिन में स्टॉक साढ़े सात परसेंट टूट चुका है। देखिए, क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आया है ना, उसमें कंपनी का इनकम बढ़ा है, यानी कि टोटल सेल्स जो है वो देखेंगे पिछले क्वार्टर के मुकाबले बढ़कर बाईस हज़ार पाँच सौ चालीस करोड़ रुपया हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में सिर्फ इक्कीस हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ था। इसके अलावा जो कंपनी का पीएटी है, यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जो टैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है उसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं। ये शुद्ध मुनाफा भी क्वार्टर टू में देखिए बढ़कर छब्बीस सौ उनचास करोड़ रुपया हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन में सिर्फ पच्चीस सौ उनसठ करोड़ रुपये ही था।
लेकिन जो पिछले साल सितंबर में क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था वो आया था उनतीस सौ इकतीस करोड़ रुपये। यहाँ से यदि आप देखेंगे तो इसमें तकरीबन नौ परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली है। कायदे से इस बार जो सितंबर क्वार्टर रिजल्ट आया है पिछले क्वार्टर या पिछले साल के सितंबर क्वार्टर से ज़्यादा आना चाहिए था, तब हो सकता था कि इस शेयर में थोड़ी बहुत उछाल देखने को मिले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। हालांकि यदि आप देखेंगे तो कंपनी का जो ईपीएस है, जिसको अर्निंग पर शेयर कहते हैं, ये बेसिकली एक साल में एक शेयर पर कितना रुपये बढ़ा उसको बताता है। तो यह भी चार पॉइंट छः आठ रुपये से बढ़कर चार पॉइंट आठ पाँच रुपये हुआ है। ओवरऑल देखें तो कंपनी का फंडामेंटल ठीक है, रिजल्ट में धीरे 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 ही सही लेकिन सुधार हो रहा है। आपने देखा पिछले क्वार्टर के मुकाबले इस, इस क्वार्टर में जो नतीजे आए हैं वो काफ़ी अच्छे आए हैं। तो ओवरऑल फंडामेंटल में कंपनी की कोई दिक्कत नहीं है। आपने देखा क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी के रिजल्ट भी स्ट्रॉन्ग, कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट आ रहा है वो भी धीरे धीरे अब पिछले क्वार्टर मुकाबले इस बार जैसे अच्छा आया है। तो हर क्वार्टर में कंपनी अपने रिजल्ट को इंप्रूव कर रही है, कंपनी का फंडामेंटल धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग ही हो रहा है। इसलिए डरने वाले या घबराने वाली कोई बात नहीं है। यदि आपका इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में है तो बेशक बने रहिए और कहीं ना कहीं ये कंपनी आपको अपॉर्चुनिटी भी दे रही है ताकि हर एक गिरावट में आप थोड़ा थोड़ा करके बाई कर सकें, एवरेजिंग कर सकें या आप चाहें तो एसआईपी कर सकते हैं। तो बेसिकली ये कुछ बातें थी इसके गिरावट के होने के पीछे की वजह क्या थी, मैंने इसके बारे में आपको बताया। फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई शंका है तो आप उस comment में पूछ सकते हैं, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है, आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैं आपको सुझाव दूंगा भारत के सबसे नंबर वन और दिग्गज प्लेटफॉर्म Angel One के साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, जिसमें अकाउंट ओपन कराने का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।